उत्रप्रदेश के मुख्या मंत्री योकी आधितिनाथ आने वाले 25 दिसम्ब को प्रदेश के एक लाग यूवाओं को मुबाइल और टैबलेट वित्रत करेंगे इस बात की जानकारी उत्रप्रदेश के CM कार्याले के निकारे के ट्विटर के जरिये दी गई है इसको लेकर राज़ानी लखनों के अतल बिहारी एकाना स्टेडियम में एक बड़ा कारकर महाचुद किया जाएगा आपको बता दें कि CM योगी ने राज़े के एक करोर यूवाओं को मुबाइल और टैबलेट देने की खोशना की है और अब इसी के पहले चरण में आने वाले 25 दिसंबर को 60,000 मुबाइल और 40,000 टैबलेट यूवाओं को दिये जाएंगे अब 25 दिसंबर से मुखे मंत्री योगी यादितिनात सभी चात्रों को मुबाइल और टैबलेट बाटेंगे पहले चरण में 60,000 चात्रों को मुबाइल दिया जाएगा जबकि 40,000 चात्रों को मुबाइल फोन दिये जाएंगे इसके लावा साथ ही आपको बता दें कि अब चुनास से पहरे ये एलान कर दिया गया है तमाम पार्टियों की तरफ से ये एलान किया गया है कि अब चात्रों को मुबाइल और टैबलेट बाटे जाएंगे साथ ही आपको बता दें कि सीम कार्यालिक अधिकारिक ट्विटर हैंडल से जानकारी दी गई है और इसको लेकर राज़ानी लखना हो कि अटरल विहारी काना स्ट्टियों में एक बड़ा कारक्रम भी आउजवित किया जाएगा जिसमें सीम योगी राज़े के एक करोड युवाओं को मुबाइल और टैबलेट देने की घोशना कर चुके हैं अब इसी के पहले चरण में आने वाले 25 दिसंबर को साथ हजार मुबाइल और चालिस हजार टैबलेट युवाओं को दिये जाएंगे आपको बता दें कि पहले चरण में MABA, BSC, BTEC, MBBS, MD, MTEC, PhD और अन्य पार्ठेक्रमों के आखरी साल में पढ़ाई कर रहे चात्रों को प्रात्मिक्ता मिलेगी जानकारिक मताबिक DG शक्ती पोर्टल पर 38 लाग से जादा युवाओं का रजिस्ट्रेशन भी हो चुका है और अभी भी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रियाद चल रही है दरसल सरकार ने इस योजना के लिए आयू लिंग जाती जैसी कोई भी सीमान नहीं रखी ये योजना उन सभी चात्रों को समान रूप से मिलेगी जो 2021-22 में पजिकरत हुए हैं इसके साथ ही उन चात्रों को उत्तर प्रदेश का मूल निवासी भी होना निवारे है आपको बता दे कि सरकार ने पहले चरण में दो हजार पैतिस करोर रूपे के ओर जारी किये हैं इसमें 10,740 रूपे की दर से साढ़े 10,5 मुबाईल और 12,606 रूपे की कीमत वाले 7,20 आबलेट शामिल हैं पंजाब के अमरिज सर के सवन्ड मंदेर और कपूर थला के एक गुर्दवारे में कठित बे अदबी को लेकर दो लोगों की हफ्ते के बाद केंज़े ग्रहमंत्राले पंजाब सरकार को अलर्ट जारी कर दिया है सूत्रों के मताबिक इंद्र सरकार ने पंजाब के तमाम धार्मिक इस्तलों, डेरों, मंदिरों, गुर्दवारों और अन्य सभी धर्मों के धार्मिक इस्तलों पर सुरक्चा बढ़ाने का निर्देश दिया है ग्रह मंतुरारे ने इनर्ट किया है कि पंजाब में धार्मिक भाबनाओं को भरकाने की नापाक योजना, देश विरोधी तत्वो की तरफ से की जा रही है सूत्रों के मताबिक पंझाब में दंगे भड़काने और धार्म किसतर पर बे अद्भी या अन्य घटना करने के माहौल बिगाने की साजेश रची जा सकती है इसी वज़ा से केंद सरकार की ओर से धार्मे के स्तलो पर पंजाब पुलिस को सुरक्षा बढ़ाने और नजर रखने के निर्देश जारी कर दिये हैं और इसी इंपुट के बाद पंजाब सरकार ने सभी धार्मे के स्तलो की सुरक्षा चाक चौबंद कर दी है मंदिरों से लेकर गुर्द्वारों में CCTV कैमरों को लगाने और गाउन सरपंचों तक को आगा करना शुरू कर दिया है सरकार ने निर्देश दिया है कि अगर कोई भी शरारती तत्वों गाउन यधार में के स्थलों के आपसपास दिखाई देता है तो उसकी सूचना ततकाल ही पुलिस को दी चाए उत्रखन के उत्तकाशी में गंगोत्री नाश्चनल हाईवे से लगे है रतूरी सेरा गाउं में ओल वैदर रोड की कारिदाई संस्ता की तरफ से किये गए खराब काम से ग्रामिन खासा परिशान है ग्रामिनों इस साशन प्रसाशन पर गाउं की अंदेखी को लेकर आरोप लगाए साथी आपको बता दें कि ओल वैदर रोड कटिंग की वज़ा से जहां गाउं को जाने वाला एक मात्रूरास्ता तूट चुका है तो वहीं एक मकान को भी खासा नुकसान पहुंचा है लेकिन अभी तक प्रसाशन की तरफ से कोई कारवाई अमल में नहीं आई है जानकरी यह है पर तक्षम की परिमाना मिस्ता परिमान में क्या दे सकतो है आपको दिखाई दे रहा है रास्ते के यहां ते हालत है यहां से मकान तोड गया है नीचे से यहां से आदमी नीचे गिरेगा खतम हो जाएगा बचने को फोई मतलब ही नहीं एगा चाहर रास्ता तोड़ जिया चाहर जो है सड़क तोड़ जी सारफ जो यहां का हमारा रुकाओ था वो सम निकाल दिया अब नीचे से खोड़ा हो गया ऊपर से जहां दरारे पर रही है सारफ पट गया देख लो सारफ जिवाल तूड़ गया नीचे रास्ता खतम हो गया देखिए आप पूरी दरार बड़ी हुई है कभी माप को दुरकर दो सकती है यह मकान यहां पर भूगनेजी का है इसको कभी खत्र हो सकता है इनके नादान पच्चे है और यह गाहां खचर गोरे जा रहे सब को गत्रा है मैं निवेदर करूगा प्रसाशन से कान कोल के सुन ले जल्दी से जल्दी किस रास्ता के निर्मार कर दें कि आल बैटर रोड में से नियम भी है जहां आप थोड़ें वहां आप जो है अप शिक्राज सिक्रतियों से पूरा करें दूसरी बात यहां पर ऊपर एक गूल थी हमारी जो शिचावी पा प्रसाशन पर गाउं की अंदेखी का आरोप भी ग्रामिडों की तरफ से लगाय जा रहा है तो देले के मुख्यमंत्री अर्विंद केशिवार प्रेस कॉन्फरेंस कर रहे हैं क्या कुछ कह रहे हैं सीधे आपको सनाते हैं दिल्ली में हमने लगबग 99 प्रतिशत लोगों को फर्स्ट डोस दे दी है 70 प्रतिशत लोगों को सेकिंड डोस दे दी है हम चाहते हैं कि अब बूस्टर डोस एलाओ की जाए इस बारे में किंदर सरकार परमिशन देता है तो मेरी किंदर सरकार से निवेदन है कि जो जो लोग दो डोस ले चुके हैं उनको बूस्टर डोस देने की इजाज़त दी जाए ताकि लोगों के अंदर लोग और सेफ हो सकें दिल्ली में अब हमारे पास पूरा इंफरसेक्टर है अगर बूस्टर डोस के इंदर सरकार अलाओ करेगी तो सबसे पहले हम अपने हेल्फ वरकर्स को दे देंगे और फिर बाकी जनता को बूस्टर डोस दे सकते हैं आज दिल्ली की कैबिनिट की भी मीटिंग हुई और उसमें एक सबसे एहम फैसला जो लिया गया वो ये कि दिल्ली टीचर्स युनिवर्सिटी बनाने जा रहे हैं दिल्ली में टीचर्स तयार करने के लिए अच्छी कॉलिटी के टीचर्स तयार करने के लिए एक दिल्ली Teachers University बनाने जा रहे हैं इसका एक कानून लाया जा रहा है और उस कानून को आज दिल्ली की कैबिनेट ने मनजूरी दे दी आने वाले विधानसभा का जो भी सत्र होगा उसमें दिल्ली Teachers University Bill को पेश किया जाएगा हमारा मकसद है कि Excellent Quality के Teachers इस University के द्वारा तयार किये जाएगे इसमें Integrated Course दिये जाएंगे Four Year Integrated Teacher Education Program होगा बारवी के बाद इसमें B.A.B.Ed, B.S.C.B.Ed, B.C.M.B.Ed तो एक तरह से New Generation Teachers इसमें तयार किये जाएंगे और जब बच्चे इस University में पढ़ रहे होंगे उनको दिल्ली सरकार के स्कूलों के साथ अटैच किया जाएगा तो उनको On The Job Training साथ साथ मिलती रहेगे Throughout उनके चार साल के पीरिड में वो स्कूल के साथ भी अटैच रहेंगे तो वो Practical Training भी उनको बहुत अच्छे से मिलेगी और उनकी theoretical training भी वहाँ पे लेंगे इसका admission जो है वो 2022-2023 का जो academic session है उसमें इसका admission प्रोसेस चालो होगा तो दिल्ली के मुख्यमंति अर्विन केचिवाल को सुन रहे थे आप जहां पर वो Omicron को लेकर जानकारी दे रहे थे साथ ही उन्होंने बताया कि चार Omicron के मामले बढ़ चुके हैं दिल्ली में सामने आये हैं इसके साथ ही बूस्टर डोस की भी मांग केंज सरकार से कर रहे थे तो चलिए आगे बढ़ते हुए रुक करेंगे कुछ और खबरों का हरिद्वार से बीजेपी की विजे संकल्प यात्रा लकसर से सुल्तानपुर पहुंची जहां कारकरताओं ने हर्श के साथ बीजेपी सरकार की यात्रा का स्वागत किया संकल्प यात्रा में उत्राखंड कैबिनेट मंत्री धन सिंग रावत के साथ बलराज पासी पूर्व सांसर शुभा नाम प्रजापती विधानसवा प्रभारी डॉक्टर जैपाल सिंग चोहां चिलाध्यक्ष बीजेपी शाम वीर सैनी और पूर राज्यमंत्री नरेश बंसल राज्यसवा सांसर मौझूद रहे कारक्रम के दोरान लक्सर विधायक संजे गुपता ने एक बार फिर लक्सर के लिए सिविल अस्पताल और डिक्री कॉलिज की मांग की संकल्प्या का हमारे हिज़ार से सुरूई है वो बहुत एहत्यासिक है जवर्दस समर्ठनिस का मिलना है और कल हमारे राश्ट्रे देख जिनी का इसका सुभारम क्या है आज भी लगभग एक दरजन से जावे जाए हमारे कारिक्रम होए हैं और लगभग 20 अस्तानों पे या पांट सालों में उत्राखंड को जो है जारधाम आलवेदर रोड हो चाहिकंड पर जायके लेल हो और शड़के हो आप हाईवे देख रहे हैं यहां से घरादून जाते थे तो आपको दो घंटे त्मीन हिंटे लगते थे आज आज आप 35-40 मिनित ने यहां से पहुंच जात पर कभ्यान चलाया और ग्रामिनो कोकेंड और राज्य सरकार की जन कल्यान कारी योजनाओं की जानकारी दी इस दोरान उन्होंने पार्टी के नेता और कारकरताओं के साथ बैठा कर कारकरताओं कोकेंड सरकार और राज्य सरकार की तरफ से चलाई जा रही जन कल्यान कारी ग्योजनाओं की जानकारी जन जन तक पहुंचाने और ग्रास रूट लेवल तक इसका लाप पहुंचाने की बात भी कही देखें मिराज सुबह से लगातार बिंदुखत्ता के कई लाखों में दौरा हो रहा है कही लोगों से मिलना जुलना हो रहा है छोटी चोटी हमनों कर सभाय वह कर रहें लोगों समस्य के अपने दौरो सवार कार कую अगर ही दॉरे mamma सामरे भी है है कि किस तरीक से 2022 में भार्चंदा पार्टी को चुनाहों में एक भारी और भौमत के साथ एक जीत प्राप्त होगी